जेस्टी घटने के बावजूत ग्राहकों को महंगा समान बेचने के लिए पतंजली पर 75 करोड रुपे का जुर्माना लगाया गया है नेशनल एंटी प्रोफिटेरिंग अथ्योर्टी ने कहा कि वाशिंग पाउडर पर वस्तू एवं सेवाकर में कटोती के बावजूत पतंजली ने उसके रेट बढ़ा दिये थे और इस कटोती का फायदा ग्रहकों तक नहीं पुँँचाया जीस्टी में कटोती के बावजूद पतंजली ने टैक्स नहीं घटाई थे जादा दर से ग्रहकों से वसूलू करती रही कंपनी इसके लिए काफी जुर्माना लगाया गया है भारे जुर्माना ZST में कमी तथा फायदा ग्रहकों को तक ना पहुचाने और समान रेट जादा लेने के लिए बाबा रामदेव के संरक्षन वाले पतंजली आयुर्वेद लिम्टिड पर 75 करोड रुपे का जुर्माना लगाया गया है सुत्रों के अनुसार नेशनल एंटी प्रॉफिट येरिंग एठोटी ने यह जुर्माना लगाया है एन ए ने कहा कि वाशिंग पाउडर पर वस्तू एवं सेवा कर में कटोटी के बावजूद पतंजली ने उसके रेट बढ़ा दिये थे और इस कटोटी का फाइदा ग्रहकों तक नहीं पहुंचाया आदेश के मुताबिक पतंजली को जुर्माने की राशी के साथ ही 18 फिस्दी जी एस्टी की राशी का केंद्र और राजे सरकारों के उप्भुकता कल्यान फंड में जमा करना होगा इकनॉमिक टाइम्स के मुताबिक एन एने के ने कहा कि सेंट्रल जी एस्टी एक्ट का उलंगन करते हुए पतंजली ने टेक्स में कटोटी का फाइदा ग्रहकों तक नहीं पहुंचाया है इसलिए उन्हें एक कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है एन एए ने कहा कि जी एस्टी पहले 28-18 फीसदी और फिर नवंबर 2017 में 18-12 फीसदी कर लिया गया लेकिन पतंजली ने पने ग्रहकों को इसका फाइदा नहीं दिया इसके जवाब में पतंजली का तर्क था कि जी एस्टी पहले के दोर की तुलना में लागत काफी बढ़ गई थी लेकिन उन्हें ग्रहकों पर इस बड़ी लागत का कोई बोच नहीं डाला था लेकिन एन ए ए ए ने इस तर्क का सविकार नहीं किया कहा कि ग्रहकों को फाइदा ना पहुचाने कि यह कोई वज़ा नहीं हो सकती पतंजली ने तो यहां तक कहा कि एन ए ए की जाच देश में उसके कारोबार करने के अधिकार का उलंगन करती है लेकिन एन ए ए ने उसके इस दावी को भी खारिश कर दिया है एन ए ए ने कहा कि उसे यह सुरिशित करने का काम मिला है कि टेक्स में कटोती का फाइदा ग्रहकों को तक पहुचे डिरेक्टर जर्नल ओफ एंटी प्रोफिटेरिंग को कहा गया है कि वह चार महिने के भीतर इस जुर्माने के अनुपालन की रिपोर्ट सब्मिट करें ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल सब्सक्राइब करें